हलो फ्रेंट्स आज हम करने जा रहे हैं शिक्स्त क्लास की बुक हानी सकल यह पोर्यम नमबर थर्ड जिसका नाम है तक क्वार्ड रिटन बाई एलेनर फार्जन एक इंग्लिस पोईटेस है यह चिल्टरन्स स्टॉरीज पोईट्री हिस्ट्री सटायर इन सब के बारे में लिख चुकी है इन्होंने इस पोईट में एक मैसेज दिया है और मैसेज क्या दिया है कि सभी भाई बहनों के बीच में सिब्लिंक्स किसको बोलते हैं भाई बहनों को कि बीच में जगडे होते रहते हैं देख वर वे जगडते हैं बट देख हैव एडन लव लेकिन उनके अंदर छिपा हुआ प्यार होता है वे एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं इस पोईटेस ने अपने भाई के साथ अपने जगडे को एक्स्प्लेइन किया है कि कैसे वह अपने भाई के साथ जगडती है कैसे उनका जगड़ा होता है और उस जगडे का क्या रिजल्ट होता है सामान्य तोर पर हम सभी जब छोटे होते हैं तो आपस में अपने भाई बहनों के साथ जगड़ा करते हैं जिहान रहे देर इस डिफ्रेंस बिट्विन कुरल दोते हैं साध्सिक लिए फिजिक लिए फिजिकली लड़ना और क्वारल का मतलब बाते करना बातों से लड़ना अपने भाई यह जताना कि हम सही हैं और वे गलत हैं तो आइए देखते हैं इस पॉयम में क्या है पॉयम को सुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट करूँगा अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे सब्सक्राइब करतें और बैल आइकन को प्र आपके ठेस की सकी करते हैं और आपने मेरर इंदू कॉ तुम्हें है जाजरू का कका भी तुम्हा रएगाब से नहीं होल्ग में जब हैं आपसुआ को सूराइब को सब्सक्राइब आपस के आई है पोईटेस ये कवियत्री जो अपने भाई के साथ जगड़ती है और क्या करती है I quarled with my brother मैंने अपने भाई के साथ जगड़ा किया उसके साथ लड़ी I don't know what about I don't know मुझे नहीं पता था क्या बात नहीं पता थी what about किस बात पे जगड़ा हुआ जगड़ा क्यों सुरा हुआ what is the region of the quarled उस quarled का उस जगड़े का कारन क्या था ये कहती है कि मुझे इस बारे में नहीं पता बस जगड़ा सुरू हो गया इसने अपने भाई के साथ जगड़ना सुरू कर दिया one thing led to another एक चीज एक बात जिस बात पे जगड़ा हुआ किस बात पे चले गए led to another एक बात से दूसरी बात होती चले गई फिर तीसरी बात फिर अगली बात और इस प्रकार से बातें बढ़ती चले गई एक बात के साथ जिस बात पे जगड़ा हुआ होगा रिजन तो पता ही नहीं है उस बात से दूसरी बात फिर तीसरी बात इस परकार से जगड़ा बढ़ता चला गया जैसे छोटे छोड़े बच्चो में कई बार ज्गड़ा होता है इसने मेरी पैंसेल उठा ली उसने उसका बैग उठा लिया हुचने सकाmo society स्खालिया रहा है है and somehow we fell out, fell out, drop down, गिर जाना, लड़ते लड़ते जगड़ते जगड़ते दोनों क्या हो गए, गिर गए, दोनों भाई बहन आपस में नीचे गिर गए, और ये बहन ऐसा हमें बता रही है, किस परकार से उसका अपने भाई के साथ जगड़ा होता है, और जगड़े का क्या कारण है, ये बिल्कुल नहीं पता है, एक चीज से दूसरी चीज, और दूसरी से तीसरी चीज, इस परकार से जगड़ा बढ़ता चला गया, और वे दोनों नीचे गिर गए, डास श्टार्ट अफ इट, स्टार्ट सुरू होना, एफ ऐट, फ़ल जगड़, और जगड़ा, वाजड़ स्लाइट, स्लाइट, कोई सीरियस नहीं होना, कि जग्ड़ा जब शुरू हुआ था तो वह सेरियस नहीं था वह स्लाइट POL membership भाट थी कूछ ज़्यादा इंप्मोइंट बात नहीं थीम में क्याती एक सिर्येस बात नहीं थी कि के भई सीरियस कोई मेटर है सीरियस बात प्र जग्ड़ा हो रहा है ऐसा कुछ नहीं था कहते हैं इस जगड़े का एंड बड़ा सीरियस हो गया बात बढ़ते बढ़ते वह ज़्यादा गंभीर हो गई इतनी ज़्यादा गंभीर हो गई कि दोनों एक दूसरे से बात भी करना पसंद नहीं कर रहे थे अब ही सैड ही वोज घाई यह लड़की क्या करते हैं जी अपने भाई के साथ लड़ रही है यह पॉइटेस क्या करती है कि मेरे भाईन ने क्या कहा ही सैड ही किसके लिए प्रियोगवा है ब्रदर के लिए खेस के भाई ने सको क्या कहा he was right कि वो ठीक है इस लड़के के भाई ने 있어서 कहा he was right, वो ठीक है तुम गलत हो I knew I mean this idea I knew he was wrong लड़के कहते हैं कि नहीं मुझे पता था कि मेरा भाई गलत था he was wrong कि वो तो गलत था हमने क्या देखा कि जगड़ा शुरू हुआ एक बहन का अपने भाई के साथ किस बात पर जगड़ा हुआ कुछ पता नहीं है एक बात से दूसरी बात पर ऐसे जगड़ा बढ़ता चला गया दोनों निचे गिर गए पोई टेस क्या केती है जब जगड़ा शुरू हुआ था तो बहुत ही स्लाइट कोई ज़्यादा महत्वपूण बात नहीं थी छोटी सी बात थी कोई सीरियस बात नहीं थी लेकिन जब जगड़ा खत्म हुआ तो महत्र बहुत ही सीरियस हो गया और उसका भाई कहता है कि वह सही था लेकिन यह क्या कहती है यह कहती है आई लो मुझे पता था कि मेरा भाई घलत था. अगर अगर हम इस चैन्जा में राइम वर्ड में की बात करें राइम वर्ड की बतलब ताल एक वर्ड दूसडरे पर कैसे साउं्ड देता है कि दोनों की sound एक जैसी है तो यहाँ पर देखिए brother another यह ओगे brother another यह क्या है same rhyming words है एक जैसी sound देने वाले जो इनका एंट है brother another आप दूसरे खुद देख सकते हैं about out about all out about out और के हागे यह हो गया यह हो गया आगे slight slight और right slight right wrong और strong दो गये strong और wrong यह क्या है यह rhyming words है जो इस stanza में है अब हम अगला stanza देखते हैं अगले stanza में क्या है आईए देखते हैं के आगे poetess वो लड़की जो अपने भाई के साथ जगडा करती है जिसका अपने भाई के साथ जगडा हुआ है हमें उस जगड़े के बारे में क्या बताती है दोनों में जगड़ा हुआ किस बात पे हुआ ये नहीं पता छोटी सी बात पे जगड़ा हुआ उसके बाद जगड़ा बढ़ते बढ़ते बहुत जादा सीरियस हो गया अब दोनों एक दूसरे के साथ बात नहीं कर रहे हैं जगड़ा इतना हो गया है कि we hated one another we कौन है यहाँ पर brother और sister अब क्या करें कि हमारे बीच में इतना जगड़ा हुआ we hated one another हम एक दूसरे से hate करने लगे नफरत करने लगे बाचित पंद अक्सर ऐसा ही होता है भाई बहनों के बीच में आप लोगों के घरों में भी आपके भाई बहनों के बीच में ऐसा ही होता होगा the afternoon turned black afternoon turned black afternoon black हो गई अब यह नहीं है कि दिन का संमय है और black कैसे हो गई turned black का मतलब यहाँ पे है unpleasant अब उनको अच्छा नहीं लग रहा है भाई बहन एक दूसरे से बात करना बंद कर देते हैं लेकिन उनको अच्छा नहीं लिखती यह बात क्यों नहीं लिखती यह बात अच्छी क्योंकि वे एक दूसरे से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं कि अ क्या करें कि हम एक दूसरे स्रप नफरत करने लगे हैं और हमारी जो आप्टरून ने जो दिन का समय है वह कैसा हो गया कैसा हो गया अन पलीजेंट अ मधुर नहीं रहा स्वीट नहीं रहा हमें हमारा दिन हैपी नहीं लगा खुश नहीं लगा देन सड़नली माई ब्रदर सड़नली अचानक अचानक क्या हुआ माई ब्रदर थंप्ट मी ओन दा बैक थंप्ट थंप्थपाना हिट करना इसकी कमर पर आके थंप्थपाया इसके भाई ने किसके भाई ने इस पोईटेस के भाई ने इस लड़की के भाई ने क्या क्या अचानक आया और इसकी कमर पर थंप्ट किया थंप्थपाना इसकी कमर पूश ने थप थप आया और क्या कहा एंज सैड क्या कहा इसके भारी ने ओ कम अलोंग अरे चलो साथ में चलते हैं मतलब क्या है अब भाई अपनी बहन को मनाने आ गया है वो रूठी हुई है दोनों के बीच में जगडा हुआ है कहता है ओ कम अलोंग चलो मेरे साथ चलो वी कांट गो ओन ओल नाइच दिन तो जैसे तैसे कट गया दिन में तो हमने जगडा कर लिया वी कांट गो ओन ओल नाइच अरे रात भर हम एक दूसरे से लग नहीं रह सकते इस जगडे को खत्म करो क्योंकि वी कांट गो ओन अब यह जगडा आगे नहीं चल सकता हमारे बीच में क्यों नहीं चल सकता तो कि हम एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते दिन बेकार हो गया है हम अपनी रात को नाइट को बेकार नहीं करना चाहते I was in the wrong I was in the wrong मैं गलत हूँ I किस के लिए यूज़ हूँ है ब्रदर के लिए अब उसका भाई बोल रहा है अब उसका भाई तो कि उसका भाई आया है और उसको क्या बोल रहा है I was in the wrong कि मैं गलत था मेरी गलती थी अपनी बहन को मनाते हुए अपनी गलती एक्सेप्ट कर लेता है So he was in the right अब पॉइटेस क्या कहती है वो भी सोच लेती है के नहीं ये गलत नहीं था गलती तो मेरी ही थी तो क्या कहती है He was in the right अरे नहीं वो तो बिल्कुल right था सही था मैं ही गलत थी भाई आता है आकर के अपनी गलती मान लेता है और कहता है कि दिन तो हमारा बेकार गुजर गया हमारी पूरी दोपहर अनिपल इजेंट गई उसकी पीड को थप थपाता है और आकर के कहता है कि अब हम और जगड़ा नहीं कर सकते हमें एक दूसरे के बिना बात्चीत किये भी नहीं रह सकते तो चलो ऐसा है मेरी गलती थी आई वो जिन्दा रॉंग अंत में गलती कौन मानता है इसका भाई और ये भी कहते है कि ही वो जिन्दा राइट इसको भी ऐसास होता है कि नहीं वह गलत नहीं थाव है तो बिल्कुल राइट था ठीक था तो इस परकार से हमने देखा कि भाई बहनों के बीच में जो जगड़े होते हैं वो अकसर छोटी सी बात पर सुरो जाते हैं पैटी इस्यूच छोटी बात पर तुच्ची सी बाते होती हैं जिनका कोई सीर पैर नहीं होता और बाद में वो सीरियस हो जाते हैं लेकिन उन मैटर के सीरियस होने के बावजूद भी वे भाई बहन जादा समय तक एक दूसरे के साथ बातचीत के बिना नहीं रह सकते और उसका मेन रिजन क्या है दे लव वेरी मच कि वे एक दूसरे को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं इसमें भी अगर हम इसकी बात करें कि इसमें राइमिंग वर्ट्स कोन से हैं एक तो अनदर के साथ क्या गया ब्रेदर ब्लैक के साथ क्या गया बैक एक दैसे राइमिंग वर्ट्स है और नाइट के साथ क्या गया? राइट अलोंग के साथ क्या गया? रोग तो इस परकार से ये इनके राइविंग वर्ड्स हैं I hope कि आपको पूरी पोईम समझ में आई होगी आप वीडियो को लाइक करें, सेर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you, have a nice time